तो स्वागत है दोस्तों आप सभी का। आज trading day challenge का जो भी है तीस दिन वाला, आज सेकेंड डे है। कल के डेट में मैंने लॉस किया था, दो ट्रेड मैंने लगाए थे, दोनों लॉस एस एल हिट हो गया था, छब्बीस सौ रुपये गया था मेरा। तो मैंने ट्रेड क्लोज कर दिया था, लेकिन जब वही होता है ना कि जब आप थोड़े से नए रहते हैं ना, चुल मचती है, तो मैंने क्या किया ना कि लास्ट में एक मिनट में साढ़े तीन बजे मार्केट बंद हो जा, हो जाता है, तो तीन बज के उनतीस मिनट पे मैंने एक B T S T trade ले लिया, मतलब बाई कर लिया। बाई मैंने ये देख के किया था कि यहाँ पर अगर फिबोनाची अगर हम लगाते हैं ना, तो जैसे कि ये देखिए यहाँ से मार्केट लास्ट में कल ये लो लगाया था, यहाँ से लो लगा के थोड़ा सा ये अप ट्रेंड में था यहाँ से, तो मुझे ऐसा लगा कि यहाँ से जो है ना मार्केट ये ऊपर खुल सकता है, मतलब गैप अप ओपन हो जाएगा तो मुझे प्रॉफिट हो जाएगा। लेकिन मैंने एक ही लॉट लिया था, सबसे अच्छी बात ये थी एक लॉट ही था मेरा, है ना। तो मैंने बाई किया था, कॉल बाई किया था, और मार्केट क्या हुआ आज के दिन जो है कि यहाँ पे डाउन साइड ओपन हो, मतलब यहाँ पे ओपनिंग हो गई। तो मैं जब देखा लॉस जा रहा है मेरा, तो मैंने ट्रेड को क्लोज कर दिया। एक टाइम तो यहाँ पे दिखा रहा था कि हज़ार रुपये लॉस दिखा रहा था, ट्रेड क्लोज करते करते मार्केट जो है इधर नीचे आ गया, तो बाईस सौ रुपये के आसपास मतलब लॉस हो गया। तो कल छब्बीस सौ रुपये लॉस था, फिर आज मैंने B T S T buy कर लिया, मतलब कल के डेट में, तो आज, आज सुबह सुबह ये भी लॉस हो गया बाईस सौ रुपये। तो अब टोटल लॉस मेरा मतलब चार साढ़े चार हज़ार के ऊपर चला गया था। मैं थोड़ा सा परेशान हो गया, लेकिन मैं मुझे ये था कि मैं रिकवर कर लूँगा उसको। और एक प्रण मैंने ये भी किया कि मैं आगे से जो ना कभी भी B T S T trade लूँगा ही नहीं, क्योंकि ऐसा ट्रेड क्यों लेना कि रात के मतलब अंधेरे में या कुछ भी हो सकता है, आपका किस्मत आपकी जाग भी सकती है, सो भी सकती है। कभी-कभी अगर चार पाँच सौ पॉइंट अगर बैंक निफ्टी में अगर गैप अप या गैप डाउन ओपन हो गया ना, तो फिर आपके ना लग जाएंगे, फिर आप ऐसा समझिए। तो मतलब ऐसा ट्रेड क्यों लेना, हम ऐसा ही ट्रेड लेंगे जो कि हम लाइव मार्केट में देख रहे होंगे कि हमारा क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा, वो ज़्यादा सही रहता है। तो आज के बाद B T S T trade लेना बंद, है ना। तो अब यहाँ मार्केट ओपन हो जाता है, मार्केट यहाँ पे नीचे आता है। मैंने एक पॉइंट यहाँ पे लगा के रखा था, मतलब आज के डे का ये लो, लो का पॉइंट है, आप यहाँ पे देखेंगे। और आज भी, अभी भी मार्केट यहाँ पे रनिंग में ही है, अभी टाइम हो रहा है तेरह बज के बीस मिनट पे, यानी एक बज के बीस मिनट, है ना। तो मार्केट अभी कल के लो के आसपास ही यहाँ पे मंडरा रहा है। तो यहाँ पे देखेंगे तो मार्केट यहाँ से शार्प सेलिंग आई और मार्केट यहाँ थोड़ा सा यहाँ पे इसको भी क्रॉस कर दिया, जो प्रीवियस लो लगाया था प्रीवियस डे का, उसको भी क्रॉस कर दिया। लेकिन मैं वेट करता रहा कि हम, हमने प्रण किया है कि पहली अगर क्रॉस ओवर होती है ना, कहीं पे भी अगर ब्रेक करता तो हम एंट्री नहीं लेंगे, दोबारा से अगर रिटेस्ट होकर दोबारा आएगा तो हम ट्राई करेंगे लेने का। तो मैं यहाँ पे पेशेंस के साथ रखा, मतलब पेशेंस रखा और मैंने यहाँ पे ट्रेड नहीं लिया। मार्केट थोड़ा ऊपर गया और ये लग रहा था मुझे जैसे इस कैंडल का या फिर इस लो का और हाई का, आज का लो और हाई मैंने यहाँ पे फिफ्टी परसेंट मार्क किया तो लगभग यहाँ पे आ रहा था। तो मैं ये भी प्लान कर रहा था कि अगर फिफ्टी परसेंट के ऊपर अगर क्लोजिंग देता, देता है और उसके बाद अगर दूसरी कैंडल भी अगर ग्रीन बनाता है तो मैं प्लान करूंगा लेने का। लेकिन अगर आप यहाँ पे देखेंगे, एक लाइन में यहाँ से अगर ड्रॉ करूंगा ऐसे, तो यहाँ पे पूरी मतलब ट्रैपिंग हो गई। मार्केट तो यहाँ पे बड़ी कैंडल दिखी, लेकिन अगले ही कैंडल में जो है ना लो हो गया। तो आप समझिए कि यहाँ पे जिन्होंने भी इसको देख के लिया होगा उनका लॉस हुआ होगा। और मार्केट फिर से दोबारा से आया, यहाँ पे आया इस वाली कैंडल में दोबारा से जो है ना प्रीवियस डे का लो यहाँ से ब्रेक किया और अब की बार जो है ना, जो अभी थोड़ी देर पहले ब्रेक किया था, अब की बार उससे भी ज़्यादा यहाँ पे नीचे आ गया है। तो तब भी मैं इंतजार करता रहा कि मुझे यह था कि ये क्लोजिंग करेगा, थोड़ा सा ऊपर जाके रिटेस्ट कर, रिटेस्ट करके नीचे आएगा तब मैं जाके बाई करूंगा, लेकिन नहीं हुआ।
अब मार्केट यहाँ पे धीरे धीरे मूव करने लगा, मूव करता रहा, मैं वेट करता रहा, ठीक है। ये सब यहाँ पे लाइव के दौरान जब मैं सुबह नौ बजे लाइव था ना, तभी ये सब सारी चीज़ें घट रही थी घटना, तो मैं इंतजार करता रहा। अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो एक चैनल यहाँ पे बना दिया था मैंने, ये सुबह के लाइव स्ट्रीम में मैंने आप सभी को बोला था, एक मिनट के टाइम फ्रेम में मैंने यहाँ पे बनाया। अब उसके बाद जैसे ही यहाँ से इस चैनल का यहाँ से ब्रेक होता हुआ दिखा तो मैंने एग्जैक्ट बोला सभी को आप यहाँ पे एंट्री ले लीजिए, मैं भी यहाँ पे एंट्री लेने वाला हूँ। और उसके बाद एक शार्प सेलिंग है, मार्केट यहाँ पे आ गया, ठीक है। अब हम प्रॉफिट में आ गए थे, लेकिन अभी मैं ये सोच रहा था इस कैंडल का फिफ्टी परसेंट लगभग एरिया यहीं पे आएगा, यहाँ पे तो फिफ्टी परसेंट का अगर ऊपर जाके क्लोजिंग दे देगा तो मैं अपना ट्रेड क्लोज कर दूंगा, ठीक है, क्योंकि अब मैं लॉस नहीं ले सकता था, क्योंकि ओवरऑल जो है मैं प्रॉफिट में चल रहा था। अब हुआ क्या, मार्केट यहाँ पे दो ग्रीन बनाता है छोटा छोटा डोजी टाइप का, उसके बाद एक और सेलिंग आ जाती है। अब इसका जो लो था इसको भी ब्रेक कर दिया, तो मैं अभी भी इंतजार करता रहा। अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो अब यहाँ पे क्लोजिंग आई, क्योंकि यहाँ पे भी क्लोज नहीं कर पाया, यहाँ भी क्लोज नहीं कर पाया, जो प्रीवियस डे का लो था यहाँ पे क्लोजिंग दे दिया, तो मैं थोड़ा सा मुझे भरोसा हो गया, ठीक है। अब मैंने एसएल अपना क्या किया कि इस कैंडल के ऊपर का भी मैं अपना एसएल प्लान करने लगा कि अगर इसके ऊपर निकलेगा तो क्लोज करूंगा, नहीं तो होल्ड करूंगा आज मैं, क्योंकि अगर यहाँ पे देखेंगे पूरा मैं आपको दिखा देता हूँ, ये जो जोन है यहाँ से यहाँ तक पूरा एक खाली है, और मार्केट अगर निकलेगा भी तो यहाँ से यहाँ तक अभी आज भी आ भी सकता है। अभी मैं देखूंगा हुआ तो हुआ, नहीं तो ठीक है, कोई बात नहीं है, ठीक है। तो मैंने क्या किया, मैं यहाँ पे वेट करता रहा, किधर गया, ये रहा, उसका दोबारा से मार्केट नीचे आया। अब अब की बार इसको भी यहाँ से ब्रेक किया, ठीक है, ब्रेक करके यहाँ पे नीचे आ गया। अब ये प्रीवियस लो का जो था, प्रीवियस डे का जो लो था यहाँ पे ब्रेक करके नीचे आ चुका था। और उसके अलावा जो है ना उन्नीस हज़ार छः सौ के यहाँ पे जो पॉइंट्स है, एक मेजर सपोर्ट था, उस सपोर्ट को भी यहाँ से ब्रेक करके नीचे आ गया था। लेकिन अब हुआ क्या कि यहाँ पे मैं देखा एक परसुइंग लाइन का यहाँ पे एक कैंडल मतलब एक फॉर्म हो जाता है, और इस तरह का जब पैटर्न बनता है ना तो चांसेस होता है मार्केट यहाँ से ऊपर निकल सकता है। तो इस कैंडल को देखते हुए दूसरा कैंडल जब ग्रीन बनने लगा तो मैंने ट्रेड को एग्जिट कर दिया। मैंने यहाँ पे प्रॉफिट बुक किया दो हज़ार के आसपास, यहाँ पे मेरा दो हज़ार का प्रॉफिट बुक हो गया। अब मैं यहाँ पे वेट करने लगा कि अगर ये ऊपर जाता तो ठीक है, नहीं तो जो है अगर यहाँ पे देखेंगे इस वाले कैंडल का ये जो यहाँ पे डोजी जैसा बना है, तो मैंने यहाँ पे एक मार्क कर दिया। इसका अगर लो ब्रेक करेगा तो मैं दोबारा से एंट्री करूंगा शॉर्ट के लिए, क्योंकि आज मैं पूरा दिन जो है ना कि मतलब मैं प्रेडिक्ट किया था सुबह सुबह ही कि मार्केट आज भी कल कितना बड़ा शार्प चली, मतलब मार्केट निगेटिव था तो आज भी निगेटिव हो सकता है। तो मैंने क्या किया, इसके लो ब्रेक करते ही मैंने यहाँ पे ट्रेड ले लिया। अब मुझे ये भी पता था कि इसका लो तो एक बार जरूर ब्रेक करेगा, और जैसे यहाँ पे ब्रेक किया मैंने एग्जैक्ट यहाँ भी इस पॉइंट मैंने एग्जिट किया था, और इसमें मुझे ज़्यादा नहीं मिले, मतलब प्रीमियम बढ़ा बढ़ नहीं रहा था, तो यहाँ पे मुझे आठ सौ रुपये के आसपास मिले, आठ साढ़े आठ सौ के आसपास, है ना। तो जो टोटल आज का जो पी एन एल है अगर मैं बात करूं तो जो मैंने सुबह सुबह दो बाईस सौ रुपये लॉस किया, फिर मैंने प्रॉफिट किया, तो टोटल आज का जो है कि वो छः सात सौ रुपये के आसपास मैं प्रॉफिट में हूँ। कल मेरा छब्बीस सौ लॉस था, तो आज मतलब अगर उसको माइनस करेंगे तो टोटल में से मतलब अब अठारह सौ रुपये अभी भी यहाँ पे माइनस चल रहा है। अभी मार्केट यहाँ पे अभी इस रेंज में चल रहा है, क्योंकि आज हमने दो ट्रेड किए, पहला तो मतलब तीन ट्रेड हो गए अगर देखा जाए, बी टी एस टी एक था वो लॉस हो गया था, उसके बाद जो है कि मैंने पहला ट्रेड प्रॉफिट में बनाया, दूसरा भी ट्रेड प्रॉफिट हो गया, तो ओवर मतलब ओवर ट्रेड अब नहीं करना, ट्रेड क्लोज हो गया, मार्केट अभी भी हो सकता है नीचे जाएगा, मैं देखूंगा, हुआ तो नहीं, तो मैं प्लानिंग यही कर रहा हूँ, मतलब ओवर ट्रेड नहीं करूँगा। अभी भी मैं यहाँ पे एंट्री ले सकता हूँ कहीं, लेकिन चलो कोई बात नहीं है। तो टोटल मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ कितना अपना यहाँ पे देखेंगे तो ये बी टी एस टी जो कि मैंने गलती से कर दी, अगर ये नहीं करता तो मैं अभी कल का और आज का मिला के मैं प्रॉफिट में रहता। यहाँ पे पहला ट्रेड है, ये दूसरा वाला ट्रेड यहाँ पे हो गया आठ सौ चालीस रुपये का। टोटल आज का जो है कि छः सौ चालीस रुपये प्रॉफिट में है, और जो टोटल अकाउंट में है यहाँ पे माइनस दिखा रहा है, मतलब तिरानवे हज़ार नौ सौ दिखा रहा है, और यहाँ पे थोड़ा सा भी ऐड वगैरह होगा तो छियानवे सत्तानवे हज़ार के आसपास जाएगा। इसमें चार्जेस वगैरह काफ़ी ज़्यादा कट गए हैं, मैं मुझे नहीं समझ में आ रहा, एक बार मैं चेक करूँगा क्या हो रहा है। तो यही रहा पूरा आज का स्टेटस जो है। काफ़ी ज़्यादा गर्मी लग रही है। उम्मीद है कि आपको ये स्ट्रेटजी समझ में आई होगी थोड़ा बहुत, और मैं ट्राई करूँगा कि अब मैं कल के डेट में क्या होता है अपना, है ना, वो मैं कल आपको सभी को अपडेट दूंगा। अगर वीडियो और जानकारी आप लोगों को अच्छी लग रही हो, पसंद आ रही हो इस तरह की, तो आप लोग सब्सक्राइब करके रखिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। ज़्यादा व्यू आएगा तो मैं मोटिवेट रहूँगा और, और भी स्ट्रेटजी के साथ जो भी मैं ट्रेड लूँ-, लूँगा या लॉस होगा, किन वजह से मेरा प्रॉफिट हुआ, मतलब क्या स्ट्रेटजी रही, वो सब मैं आपको सिखाऊंगा, बताऊंगा। मिलते हैं फिर कल, तब तक के लिए bye bye and take care. जय हिंद, जय भारत।